इंसानों के जीवन में प्यार एक अहम चीज बन गया है, सिर्फ इसलिए क्योंकि इंसानी भावनाएँ इंसान होने का एक मजबूत पहलू हैं। इंसानों के जीवन में भावना एक बहुत शक्तिशाली चीज है, यहां तक कि इस युग और समय में भी। हालाँकि लोग सोचते हैं कि वो बहुत बौद्धिक हैं, लेकिन आज भी उनकी भावनाएँ ही सबसे शक्तिशाली पहलू हैं, है कि नहीं? ये उनके जीवन का सबसे प्रबल पहलू है। वो दावा करते हैं कि वो बौद्धिक हैं, पर उनकी बुद्धि कभी भी इतनी प्रबल नहीं होती, लेकिन उनकी भावनाएँ प्रबल होती हैं। हो सकता है कि वो प्यार या करुणा ना हो, लेकिन वो गुस्सा या चिड़चिड़ापन हो सकता है। ये सब भावनाएँ हैं। तो भावना इंसान होने का एक बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू है। अब हम सिर्फ इस बारे में बात कर रहे हैं कि आप अपने अंदर किस तरह की भावना चाहते हैं। क्या आपके पास दिमाग है? आपके पास दिमाग है? है। आप क्या चाहते हैं, वो तेज हो या सुस्त?
तेज।
क्यों? ये ऐसे ही काम करता है, है ना? इसी तरह अगर आपके पास भावनाएँ हैं, आप मीठी भावनाएँ रखना चाहेंगे या कड़वी भावनाएँ? मीठी भावनाएँ, ये ऐसे बेहतर काम करती है, है ना? तो प्यार का बस यही मतलब है, आपने अपनी भावनाओं में मिठास भर दी है। अब मैं बिना भावनाओं के प्यार करना चाहता हूं। <laughs> ये बहुत ही यूरोपियन आइडिया है। प्यार एक भावना है। यह आपकी भावनाओं की मिठास है, जिसे हम प्यार के नाम से जानते हैं। अगर यही भावना कड़वी हो जाए तो हम उसे नफरत कहते हैं। अक्सर जिनसे आप प्यार करते हैं उन्हीं से नफरत करते हैं, है ना? कुछ समय पहले आपको उनसे प्यार था और अब उनसे नफरत है। आप सड़क चलते इंसान से नफरत नहीं करते, है ना? थोड़ा प्यार हुआ था, पर अब सिक्का दूसरी ओर गिर पड़ा है और अब यह नफरत बन गया है। हाँ, तो सिक्का वही है। अगर ये इस तरफ गिरे तो प्यार बन जाता है और उस तरफ गिरे तो नफरत बन जाता है। ये मत सोचिए कि वो बहुत दूर हैं, वो बहुत करीब हैं। एक छोटी सी गड़बड़ी होते ही प्यार नफरत बन जाता है, है ना? तो बिना भावना के प्यार कैसे करें? प्यार एक भावना है। अब फैसला ये करना है कि क्या आप अपनी भावनाओं को मधुर और सुखद बनाना चाहते हैं या दुखद। ये आपकी मर्जी है।
ये ज़ाहिर सी बात है, है ना? लेकिन ज़्यादातर लोग अपनी भावनाओं को अधिकतर कड़वा ही रखते हैं। कड़वाहट का मतलब ये नहीं है कि वो किसी से नफरत करते हैं। वो खीज में हैं, वो अशांत हैं। वो किसी तरह के डर भी एक भावना है, घबराहट एक भावना है, किसी न किसी तरह का बुरा अनुभव। अगर आप अपनी भावनाओं को बहुत सुखद बना लें तो जीवन भी बहुत सुखद होगा। आज भी ज़्यादातर लोगों के लिए प्यार का एक पल उनकी ज़िंदगी का सबसे गहरा अनुभव होता है। ये नहीं है, पर वो इसे ऐसे ही अनुभव करते हैं क्योंकि सबसे प्रबल भावना यही है जिसे उन्होंने छुआ है। प्यार का एक पल ही जीवन का सबसे गहरा आयाम है जिसे उन्होंने छुआ है, इसलिए वो इसे स्वर्ग तक पहुँचा देते हैं।
So they raise it to heaven.
लोग इसे स्वर्ग पहुँचा रहे हैं, लोग divine love के बारे में बातें कर रहे हैं। आप नहीं जानते कि भगवान प्यार करते हैं या नहीं। इंसान प्यार कर सकते हैं अगर वो चाहें तो। कुत्ता प्यार कर सकता है। जब इंसान फेल हो जाए तो आप एक कुत्ता ले आते हैं। अगर आप कुत्ता लाते हैं तो 12 साल के लव अफेयर की गारंटी है। हाँ, इसे कम मत समझिए। आप एक कुत्ता रख लीजिए, हर रोज जब आप घर लौटते हैं क्या स्वागत होता है आपका। आपकी पत्नी किसी काम की नहीं, हर दिन उसका रंग अलग होता है। आपके बच्चे, उन्हें कोई दिलचस्पी नहीं है चाहे आप घर आए या ना आए, पर आपका कुत्ता हर दिन वो आपका कितने जोश से स्वागत करता है और कोई ऐसा नहीं कर सकता, है ना? हर दिन बिना नागे के उसकी दिलचस्पी आप में कभी खत्म नहीं होगी। वो आपकी ऊर्जा बढ़ा देता है। कुत्ता सच में प्यार है। शायद डॉग और गॉड में बस स्पेलिंग की गलती हो गई है। टाइपिंग मिस्टेक्स हो जाती हैं। अब अगर आपने खुद को इस तरह बना लिया है कि आपके आसपास का कोई भी व्यक्ति आपको प्यार नहीं कर सकता, तो आपके पास एक ही सहारा बचता है, कोई वहाँ से आपसे लॉन्ग डिस्टेंस प्यार करे। ये जीने का दुर्भाग्यपूर्ण तरीका है। भगवान आपसे प्यार करते हैं, ये जीने का सबसे दुर्भाग्यपूर्ण तरीका है। यानी कि आपने खुद को ऐसा बना लिया है कि कोई भी आपको देखना तक नहीं चाहता। अगर लोग खुद को आपसे प्यार करने से ना रोक पाएं तो ये होने का एक अच्छा तरीका है, है ना? शायद आप महान ना हो, कम से कम शायद आप क्यूट हैं। हाँ?
यस। तो योग में हम किसी भी चीज को प्यार, नफरत, खुशी और दुख के रूप में नहीं देखते। हम बस इसे इस तरह से देखते हैं, क्या आप अपने भीतर अच्छे अनुभव चाहते हैं या बुरे? अगर आप शरीर में अच्छा महसूस कर रहे हैं तो हम इसे सेहत कहते हैं। अगर आप बहुत अच्छा महसूस करें तो हम इसे सुख कहते हैं। अगर आपका मन सुखद हो जाए तो हम इसे शांति कहते हैं। अगर ये बहुत सुखद हो जाए तो हम इसे खुशी कहते हैं। अगर भावनाएँ मधुर हो जाएँ तो हम इसे प्यार कहते हैं। अगर ये बहुत मधुर हो जाएँ तो हम इसे करुणा कहते हैं। अगर जीवन ऊर्जाएँ सुखद हो जाती हैं तो हम इसे आनंद कहते हैं। अगर ये बहुत सुखद हो जाएँ तो हम इसे परमानंद कहते हैं। अगर आसपास का माहौल सुखद हो जाए तो हम इसे सफलता कहते हैं। तो आप जो दूसरे नाम देते हैं वो सिर्फ कंफ्यूज ही करते हैं। क्या मुझे प्यार करना चाहिए? इसकी कोई जरूरत नहीं है। बस अपने शरीर को, मन को, भावनाओं को और ऊर्जाओं को सुखद रखें। आप एक अद्भुत इंसान बन जाएँगे। अगर आपकी भावनाएँ मधुर हैं, अगर कोई यहाँ आता है तो आप उनके साथ इस मधुरता को बांट सकते हैं। अगर आपकी भावनाएँ बुरी हैं तो जाहिर है कि आप लोगों के साथ वही बांटेंगे, है ना? आया ना? तो आप वो नहीं कर सकते जो आप नहीं हैं। अगर अभी इसे अच्छा महसूस हो रहा है तो यह सभी के साथ अच्छा बर्ताव करेगा। अगर अभी इसे अच्छा महसूस नहीं हो रहा है तो यह सभी के साथ बुरा बर्ताव करेगा। तो ये देखने की बजाय कि इसे कैसे सुखद बनाया जाए, आप किसी और के साथ मधुरता से पेश आएँ। प्यार करो का यही मतलब है। आपको प्यार करने की जरूरत नहीं है। अगर आपके भीतर सब कुछ सुखद हो गया है तो उस पल में जिसकी जरूरत होगी आप वही करेंगे। अगर आपको प्यार भरी बातें कहनी होंगी तो आप कहेंगे, अगर आपको सख्ती से बोलना है तो आप कहेंगे, लेकिन आपके भीतर कोई बुरा अनुभव नहीं होगा। यह महत्वपूर्ण है, है ना? अगर आपको कोई युद्ध लड़ना पड़ गया तो आप वो भी लड़ेंगे, पर बिना किसी बुरे अनुभव के। यह महत्वपूर्ण है। तब आप उसी हद तक सब कुछ करेंगे जितने की जरूरत होगी। आप जरूरत से ज्यादा कुछ भी नहीं करेंगे। अगर आप कहते हैं मैं किसी से प्यार करता हूं, तो आप जिनसे प्यार करते हैं उनके बारे में बढ़ा चढ़ाकर सोचेंगे। आप उनकी अच्छाइयों को बढ़ा चढ़ा लेंगे। अगर आप कहते हैं कि मैं किसी से नफरत करता हूं, तो आप उनकी बुराइयों को बढ़ा चढ़ा लेंगे। आप किसी भी चीज को उसके असली रूप में नहीं देख पाएँगे। लोग जिन चीजों से प्यार करते हैं उनके लिए अंधे हो जाते हैं, है ना? वो अपनी सारी समझ गंवा देंगे। अगर वो नफरत करते हैं तो भी वो समझ गंवा देंगे। चाहे आप पसंद करें या नापसंद करें, आप समझ गंवा देंगे।
संभाव में होने पर ही जीवन का दरवाज़ा खुलता है, यानी आप हर चीज़ को उसके असली रूप में देख रहे हैं। अब आप किसी के साथ मधुरता से पेश आते हैं, इसलिए नहीं कि वो अच्छा है। आप किसी के साथ मधुरता से पेश आते हैं क्योंकि आप मधुर हैं। यहाँ ज़्यादा गारंटी है। इस लव अफेयर में ज़्यादा गारंटी है, है ना? आप किसी के साथ मधुर हैं क्योंकि आप मधुर हैं। अगर मैं आपके साथ मधुर हूँ क्योंकि आप अच्छे हैं, कल अगर आप अच्छे नहीं रहे तो फिर कुछ और हो जाएगा, है ना? अगर आप अपनी मधुरता को किसी बाहरी चीज़ पर गिरवी रख दें तो आपकी मधुरता मौके की बात हो जाएगी।
Keeping this one pleasant is your business.
इसे मधुर रखना आपका काम है।
If this one is
अगर ये मधुर है तो ये जिसके साथ भी व्यवहार करता है, ये मधुरता ही पैदा करेगा। आप इसे मधुर नहीं बना पाए हैं और किसी और के साथ अच्छा व्यवहार करने की कोशिश कर रहे हैं, और वो कई चीजों पर निर्भर करता है। अगर आपको खुश होना है तो उन्हें वैसा बनना होगा जैसा आप चाहते हैं, और ये मुमकिन नहीं है।
and that's not
कोई भी वैसा नहीं बनेगा जैसा आप चाहते हैं। आप ऐसा एक भी इंसान के साथ नहीं कर पाए हैं, है ना? आप एक भी इंसान को मनचाहा नहीं बना सकते, पूरी दुनिया को तो भूल ही जाइए। आप इसकी जितनी ज़्यादा कोशिश करेंगे, उतनी ही कड़वाहट और पीड़ा बढ़ेगी। यही वजह है कि जिन रिश्तों को सबसे ज़्यादा गहरा माना जाता है, वहीं सबसे ज़्यादा दुख मिलता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप वो करने की कोशिश कर रहे हैं जो आप नहीं हैं। आप प्यार करने की कोशिश कर रहे हैं जबकि आपके अंदर कड़वाहट है। जब आपके अंदर कड़वाहट हो, आप प्यार करने की कोशिश करके देखिए, यह आपको बर्बाद कर देगा, है ना? आप ये सब ट्राई कर चुके हैं, है ना? यह हानिकारक है। जब आप अच्छा महसूस कर रहे हो, यह बिल्कुल सहज होता है। तो आपको बस इस पर गौर करना है कि आपका खुश होना या ना होना बाहरी चीजों पर निर्भर क्यों है। अगर मेरे आसपास कोई खुश नहीं है तो मैं खुश कैसे हो सकता हूँ? खासकर अगर आपके आसपास के सभी लोग दुखी हैं तो ये और भी ज्यादा महत्वपूर्ण है कि आप खुश रहें, है ना? अगर आपके आसपास के सभी लोग बेतरतीब हैं, क्या यह जरूरी नहीं कि आप खुश रहें? अगर आसपास के सभी लोग बीमार हैं तो क्या यह महत्वपूर्ण नहीं है कि आप स्वस्थ रहें? अगर आप उनकी देखभाल करना चाहते हैं तो भी। क्या इस बात का कोई तुक बनता है कि सब बीमार हैं तो मैं भी बीमार पड़ जाता हूँ? इसके पीछे क्या तुक है? तो अगर आपके आसपास के लोग खुश नहीं हैं तो ये और भी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है कि आप खुश हों।